नमस्कार जय जोहार चत्तिसकार न्यूस में आपका बहुत बहुत स्वागत है चलिए देखते हैं आज की पंदरा फटा फट बड़ी खबरों को समाच की विकास के लिए वकीलों का बहुत बड़ा योगदान है 36 गड़ के गन्ना किसानों को 18 करोड 49 लाग प्रोथसान राशी चारी बोरम देव सहकारी शकर कार खाना को गन्ना भेजने वाले किसानों को राज्य सरकान ने बड़ी राहत दी है राज्य सरकान ने जिले के भोरम देव कार खाना कार खाना कार शेतर के गन्ना किसानों को देव प्रोथसान राशी 18 करोड 49 लाग रुपे का बड़ी राहत देते हुए त्युआरी सीजन में पेराई सीजन 2022 देश के लिए राज्य शाशन द्वारा गोशित गन्ना प्रोथसान राशी 18 करोड 49 लाग रुपे का भुक्तान किया गया है आम लोगों के लिए सरकार का बड़ा तौफा सस्ता हुआ गया सिलेंडर के दा पर दो सुर रुपे सबसीड़ी दे रही थी सरकार के इस फैसले से 33 करोड गैसलेंडर और भुक्ताओं को सीधा फायदा मिलेगा मलीकर जुन का पलटवार बोले जूटों के सरदार है मोदी 36 कर किराएगर में भरोसी के सम्मेलन में कॉंग्रेस अद्यक्ष मलीकर जुन खड़ गेने का मोदी हमेशे जूट बोलते है वजूटों के सरदारे पी एम धान करीदें की बात कहते हैं अब तक ना 15 लाक मिले और ना 2 करोड नौकरी मिली किसानों के आमदने भी दो गुनी नहीं हुई आगे का धान करीदी की लिमिट से भी ज्यादा करीदी वुपेश सरकार ने की इस सरकार में सीजी के लोगों की आमदनी बढ़िये चालिस लाक लोग गरीवी रेका से उपर उठे हैं पीएम मोदी पर सीएम बगेल का पलिटवार बोले कुत्तियों और बिल्लियों से ज्यादा घूम रहे एडी के करमच्वारी 36 गड़ के मुख्य मंदनी वुपेश बगेल ने हाली में 36 गड़ दोरे पर आये प्रिधा मंदनी नरेंदर मोदी के बयान पर पलिटवार किया है उन्होंने का कि आवारा कुत्तों बिल्लियों से ज्यादा एडी और आईकर विवाग के करमी घूम रहे हैं मुख्य मंदनी बगेल ने चुईताम ने देते हुए का अगर भाजबस सरकार में कोई जेल गया तो उसे जमानत नहीं मिलेगी सरकार ने नीट और जेई की तैयारी करने वाल स्टूडेंट के लिए शुरू की फ्री कोचिंग 36 गड़ सरकार ने फ्री कोचिंग योजना की शिरूआट की 36 गड़ सरकार ऐसे चात्रुक लिए सौमी आत्मनन योजना के तैयत फ्री कोचिंग की सुमीदा दे रही है 36 गड़ के मुख्यमंतरी वुपीश वगिल की गोशना के अनुसार जाने माने प्रस्टिक्शन संसान से स्टूडेंट को नीट और जेई की कोचिंग दी जाएगी राजजे के 146 विकास खन मुख्यालों में बियार सी सी केंद्र द्वारा करवाई जाएगी चात्रों को ऑनलाइन मोड में क्लासेज दी जाएगी सरकारी स्कूल की कक्षा बारवी के रेगुलर चात्र इन कोचिंग में दाखिला ले सकते हैं 36 गड़ में इन महिलाओं को मिलेगा 2 लाक रुपए का पुरुसकार 36 गड़ शाशन द्वारा महिलाएं विशेशकर वीर्त शौरे सास और महिलाओं में आत्म बलको सशक्त करने की शेत में उत्रश्टी कारे करने के योगदान को प्रोसाइट करने की द्रश्टी से विरागना रानिया वंतिवाई लोधी पुरुसकार देने का नेने लिया है विरागना रानिया वंतिवाई लोधी पुरुसकार अंतरगर च्यानित महिला को राज्जी शाशन द्वारा पुरुसकार के रूप में अगर सड़क नहीं बनी तो वोट भी नहीं देंगे ग्रामिनों ने सड़क नहीं बनने पर अफसरों को गाव में नहीं गुसने देने की बाद भी कही है कांकेर में सीएम पुपेश की सबा का भई शकार करेगा सर्व पिछडा वर्ग बस्त संभा के जिलात द्यक्षे जगर्ना साउय ने बताया की पिछडा वर्ग समज लगाता पास सालों से अपनी मांगो को लेकर आंधुलन कर रहा है लेकिन उनकी मांगों पर अब तक कोई ध्यान नहीं दिया गया इसलिए वो CM के दोरे का विरोध करेंगे कॉंग्रेस 10 अक्टूबर के बाद ज्वारी कर सकती है सूची 36 गड़ में कॉंग्रेस 10 अक्टूबर के बाद प्रतियाशियों की पहली सूची एच्वारी कर सकती है अक्टूबर के दूसरे अक्टे में सेन्ट्रल स्क्रीनिंग कमीटी की बाद प्रतिय गई जो भी तीन दिन पहले वी बैटक में सभी नब्विवदान सबस सीटों के लिए सिंगल नाम तैग किये गए हैं दिली से इन पर मुहर लगनी बाकी है रायपूर में 10 रुपे किलो महंगा हुआ आटा काबूली चने की कीमत 20 सी सिधी उचली किवारी सीजरी शुरूने को है और आटा दालो महंगा होने लगा है बीते 6 महा में ही आटे की कीमतों में 10 रुपे प्रती किलो की तेजी आ गई है बताया जो बह रहा है कि आर्ट की किमतों में तीजी का कारण गेह का किमतों में आई तीजी है शह माह पहले 190 से 210 रुपए का मिलने वाला ब्रांडेट आर्टा इन देनों 240 से 210 रुपए हो गया है ग्योंग की कीमतों में भी 6 माह में लगवक 300 से 600 रुपे प्रती कुंटल की तेजी आई है सरकार का मेगा प्लेस्मेंट कैम्प गर्बो भविश्य का आयोजन बालोद में युवाओं को रोजका दीने के लिए जिला प्रिश्य संद्वारा गर्बा भविश्य मेगा प्लेस्मेंट कैम्प का आयोजन किया गया है जहां पर पूरे जिले भर से युवा शामिल हुए हजारों की संक्या में यहां युवा पहुचे हुए थे जहां पर लगबग 588 बेरोस का युवाओं ने पंजियन कराया और 225 युवाओं को ततकाल नौकरी दी उन्हें न्युकती पत्र दिया गया वहीं एक दिन पूरव ब्लॉक इसतर पर आयुजित किये गए प्लेस्मेंट कैम्प में 158 बंजियन हुए थे जहां 89 युवाओं को ततकाल नौकरी दी गई 36 गड़ के मेडिकल कॉलेजों में इंटरंशिप के नियमों में फेर बदल 36 गड़ में उच्छिशिक्षा के नियमों पर लगता परिवर्तन किया ज़ा रहा है इसी बीच पढ़ने दीन द्याल हेल्थ साइंस एवं आयुश विश्विद्याले ने भी नया नियम लागू किया है लागू किये गए नियम के अनुसार अब मेडिकल कॉलेजों के चातर जहां से एमबीबेस की पढ़ाई करेंगे उसी कॉलेज से ही इंटरंशिप कर सकेंगे वे दूसरी कॉलेज में इंटरंशिप करने के पात्र नहीं होंगे 36 गड़ से गुजने वाली 35 प्रेने कैंसल दक्षिन पूर्व मध्य रेलवे नाकपुर रेल मंडल के राजनान गाफ कलमना रेल खन के बीच में तीसरी लाइन को आंगाफ रेलवे स्टेशन से जोडने का कारे के लिए इलेक्ट्रोनिक इंटरलोकिंग का कारे किया जाएगा इस इलेक्ट्रोनिक इंटरलोकिंग कारे में प्री नॉन इंटरलोकिंग का कारे साथ से 10 अक्टूबर 2023 तक एवब नॉन इंटरलोकिंग का कारे 11 से 14 अक्टूबर 2023 तक किया जाएगा 36 गड़ में इसी अफते हो सकती आचार सहीता की घोषना चुनाफ को लेकर मद्दाता सूची का अंतिम प्रकाशन कर दिया गया है चतिसगर की मुख्य निर्वाचन पदादिकारी रीनार बावा कंगाले ने प्रेस कॉन्फरेंस का विदान सब चुनाफ की मदेरज़ा मदाता सूची के बारे में विस्तार से चुआद करी दी मुख्य निर्वाचन पदादिकारी ने बताए कि प्रदेश में अभी कुल मद्दाता दो करोड तीन लाग साट साथ उसुचाले से इनमें पुरुष मद्दाता की संख्या एक करोड एक लाग बीस अजार आट सो ती से वहीं महिला वोटरों की संख्या एक करोड दो लाग उ चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले धन्यवाद